StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Maratha admiral who sank English ships, Kanhoji Angre. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, जब भी हम बात करते हैं भारतीय इतिहास में किसी नेवल पावर की, तो अक्सर हमारे दिमाग में इंपीरियल चोलास का ही नाम सबसे पहले आता है। लेकिन क्या आपको पता है कि सेवनटीन्थ एटीन्थ सेंचुरी में भी एक ऐसी नेवल शक्ति थी जो फॉरेन पावर्स को इंडियन टेरिटरी में डोमिनेंस बनाने से लगातार रोक रही थी? हम बात कर रहे हैं मराठास की। जी हां, छत्रपति शिवाजी महाराज ने नेवी की इंपॉर्टेंस को समझते हुए एक स्ट्रॉन्ग मराठा नेवल फोर्स की फाउंडेशन अपने समय में ही रख दी थी, जिसे आगे चलकर लीड करते हैं kanhoji angre जैसे शूरवीर योद्धा। इन्हें समुद्रला शिवाजी यानी शिवाजी ऑफ द सीज के नाम से भी जाना जाता है। आज हम इसी ग्रेट maratha admiral की कहानी को जानेंगे, जिनसे ईस्ट इंडिया कंपनी जैसी स्ट्रॉन्ग नेवल पावर भी खौफ खाती थी। आइए शुरुआत करते हैं इनके बर्थ और अर्ली लाइफ से। Birth and early life. Kanhoji का जन्म साल 1669 में कोंकण रीजन के रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में हरने नाम के गांव में हुआ था। इनकी फैमिली पूना के अंगरवाड़ी से बिलोंग करती थी, जहां से इन्हें इनका नाम आंग्रे मिला। शिवाजी महाराज ने जब कोंकण रीजन के कोस्टल एरियाज को कॉन्कर कर लिया, तब 1657 में इनके फादर तुकोजी को उन्होंने सुवर्ण दुर्ग फोर्ट की कमांड सौंपी। ये एक इंपॉर्टेंट नेवल पोस्ट हुआ करता था, क्योंकि ये सिद्धीज के फ्रंटियर से मुश्किल से 20 किलोमीटर साउथ की तरफ था। आपको बता दें कि सिद्धीज नेवल पावर हुआ करते थे, जिनका मराठास के साथ संघर्ष चल रहा था। इसी जगह पर यानी कि सुवर्ण दुर्ग में kanhoji ने पहली बार अपनी आंखें खोली और अपना बचपन बिताया। यहां वो मराठा शिप्स को ओपन सी में जाते हुए और दुश्मन फ्लीट पर प्रहार करते देखा करते थे। यहीं पर उन्होंने फेथफुल कोलीज यानी फिशरमैन कम्युनिटी से सीमनशिप की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी ली। बचपन से जिस माहौल में kanhoji पले बढ़े, उसी का फायदा उन्हें आगे चलकर हुआ। मानो जैसे उनकी किस्मत पहले से ही आने वाले भविष्य के लिए उन्हें तैयार कर रही हो। आइए अब जानते हैं कि kanhoji किस तरह maratha admiral की पोजीशन पर पहुंचते हैं। Kanhoji, admiral of Maratha navy. Shivaji Maharaj के टाइम से ही मराठास द्वारा मिलिट्री सी फेयरिंग एक्टिविटीज देखी जाती हैं। maratha navy एक ड्रेडेड फोर्स हुआ करती थी, यानी दुश्मन इसके नाम से ही डरते थे। शिवाजी महाराज के पास अलग-अलग साइजेस के करीब 200 फाइटिंग शिप्स हुआ करते थे। लेकिन छत्रपति शिवाजी की डेथ के बाद नेवी काफी हद तक इनएफिशिएंट हो गई थी।
छत्रपति संभाजी अपने फादर के मिशन को आगे जरूर बढ़ाते हैं और लैंड पर मुगल्स और सी में पोर्चुगीज के खिलाफ संघर्ष जारी रखते हैं, लेकिन 1690 में संभाजी की डेथ के बाद kanhoji angre ही एक तरह से मराठा नेवल पावर को रिवाइव करते हैं। 1698 में यानी 19 साल की एज में रॉयल कमांड द्वारा kanhoji को 150 mile wide open coast line का इंडिपेंडेंट चार्ज देते हुए मराठा फ्लीट का सुरखील या दरिया सारंगा यानी एडमिरल नियुक्त किया गया। ये 1698 यानी कि शिवाजी महाराज की मृत्यु से 18 साल बाद की बात है। उस समय ताराबाई का शासन हुआ करता था। जिस समय ये एडमिरल अपॉइंट हुए तब इनकी कमांड में सिर्फ 10 शिप्स थे। इस स्ट्रेंथ से kanhoji ने अपनी नेवी को डेवलप किया। कोंकण के फॉरेस्ट कवर का यूज शिप्स को बिल्ड करने में किया गया और फिशरमैन की एक्सपर्टीज को मैन फोर्स बिल्ड करने के लिए यूज किया गया। कोलाबा में ये अपना हेडक्वार्टर्स स्थापित करते हैं। kanhoji angre जब टेक ओवर करते हैं तो इनके सामने बहुत से दुश्मन थे। बॉम्बे में बेस्ड इंग्लिश, गोवा में पोर्चुगीज, जंजीरा के सिद्धीज, वेंगुर्ला में डच और वाड़ी के सावंत्स। इन सब में भी पहले चार काफी फॉर्मिडेबल थे, लेकिन kanhoji angre की प्रेजेंस में जिसने सबसे ज्यादा सफर किया वो थे इंग्लिश। kanhoji के सामने चुनौती आसान नहीं थी। सेंट्रल मराठा अथॉरिटी खत्म हो चुकी थी। कोंकण प्रोविंस पर मुगल्स बार-बार प्रहार कर रहे थे। हेल्प के लिए कोई एलाइज मौजूद नहीं थे, रिलाई करने के लिए रिसोर्सेज भी नहीं थे और किसी तरह की रीइंफोर्समेंट्स की कोई उम्मीद भी नहीं। वहीं दूसरी तरफ ह्यूमन एलाइज की एब्सेंस में सी गर्ट कैसल्स और फार अवे कॉर्नर में उनकी जियोग्राफिक सिचुएशन kanhoji को एक्सेलेंट प्रोटेक्शन ऑफर करती थी। यहां से वो आगे बढ़कर एनिमी शिप्स पर अटैक करते थे और उनके मर्चेंटमैन को अपना शिकार बनाते थे। 1700 आने तक फॉरेन रिकॉर्ड्स में kanhoji को मोस्ट डेयरिंग पायरेट्स कहकर मेंशन किया जाने लगा था। इन्हें प्रिंस ऑफ पायरेट्स जैसे टाइटल्स भी दिए गए। हालांकि सही मायने में यह सिर्फ मराठा टेरिटोरियल वाटर्स को डिफेंड कर रहे थे। आइए अब एक नजर डालते हैं kanhoji के नेवल एक्सपेडिशंस और उनकी अचीवमेंट्स पर। Naval expeditions and achievements of Kanhoji Angre. Kanhoji का करियर नेवल एक्सप्लॉइट्स की लंबी श्रृंखला और अचीवमेंट से भरा हुआ है, जो कि इंडियन मैरीटाइम एक्टिविटी में बहुत ही कम देखने को मिलता है। ऐसा कहा जाता है कि एक बार मिशन पर उन्हें सिद्दीज ने कैप्चर भी कर लिया था, लेकिन जेल की दीवारें उन्हें रोकने में नाकामयाब रहती हैं और बहुत जल्द ही वो तैरकर वापस अपने कासल में लौट आते हैं।
इनकी बहादुरी का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इन्होंने मुंबई से कारवाड़ जाने वाली वेसल को पकड़ लिया था, जिसमें कारवाड़ के ब्रिटिश गवर्नर हार्वी की वाइफ सफर कर रही थी, और वो भी मुंबई से सिर्फ टू माइल्स की दूरी पर। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि इस वेसल को इंग्लिश बैटलशिप्स द्वारा एस्कॉर्ट किया जा रहा था। मराठा बैटलशिप्स ने इन्हें भागने पर मजबूर कर दिया था। अंग्रेजी का टेरर इतना ज्यादा था कि मुंबई पोर्ट पर तैनात दो और इंग्लिश बैटलशिप्स वहां से हिले भी नहीं। kanhoji angre हावी की वाइफ को छोड़ने के बदले में एक बड़ी रकम लेते हैं और फिर उन्हें सेफली रिलीज कर देते हैं। इनकी मैरिटाइम एक्टिविटीज को राइट पर्सपेक्टिव में समझने के लिए हमें इन्हें लार्जर पॉलिटिकल सिनेरियो में देखना होगा। मराठास लंबे समय से ही अपने होमलैंड को इन्वेडर से बचाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। शिवाजी महाराज के समय से ही मराठास और मुगल्स के बीच स्ट्रगल जारी था। इसी स्ट्रगल को kanhoji angre अब अपनी मैरिटाइम एक्टिविटीज के जरिए आगे बढ़ा रहे थे। उनकी पायरेटिकल एक्टिविटीज इसी पॉलिटिकल स्ट्रगल का एक पार्ट थी। kanhoji सिर्फ और सिर्फ फॉरेन पावर्स के अगेंस्ट मराठा सॉवरेंटी को डिफेंड कर रहे थे, क्योंकि kanhoji angre के पास हेड ऑन अटैक करने के लिए बहुत ज्यादा रिसोर्सेज नहीं थे, फिर चाहे वो ह्यूमन हो या आर्सेनल। इसलिए वो बैटल्स जीतने के लिए गोरिल्ला टैक्टिक्स का इस्तेमाल करते थे। वो कभी भी कोस्ट से बहुत ज्यादा दूर नहीं जाते थे, क्योंकि लैंड उनकी आर्मी को बहुत से बेनिफिट्स प्रोवाइड करता था। वो European Ships पर अटैक में एलिमेंट ऑफ सरप्राइज का यूज करते थे, उन्हें हराते थे और फिर ऐसे रूट से निकल जाते थे जिन्हें वो बहुत अच्छी तरह जानते थे। लंबे समय तक यूरोपियंस उन्हें इसमें मात नहीं दे पाते। उनकी बढ़ती हुई पावर को देखकर सिद्धीज, मुगल्स और पोर्चुगीज का tripartite coalition Maratha naval power को खत्म करने के लिए एकजुट होता है। इनके बीच हुए नेवल एक्शन में kanhoji की जीत होती है और वो सागरगढ़ को एनेक्स कर लेते हैं। कोंकण कोस्ट के अलोंग बहुत सी प्रिंसिपैलिटीज जैसे कि कोलाबा, खंडेरी, चौल एटसेट्रा से भी ये रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट किया करते थे। अपनी वेसल्स को बिल्ड करने, उनके ऊपर गन्स माउंट करने और उन्हें सी के लिए प्रिपेयर करने के लिए इन्होंने डॉकयार्ड फैसिलिटीज को भी डेवलप किया। इनका अर्माडा उस समय 10 ग्रैब्स और 50 गैलीवैट्स का हुआ करता था। कुछ ग्रैब्स तो 400 टन्स के थे और गैलीवैट्स 120 टन्स तक के। एटीन सेंचुरी की शुरुआत होने तक सावंतवाड़ी से लेकर बॉम्बे तक का entire coast admiral Kanhoji Angre के पोजीशन में आ चुका था। ऐसा शायद ही कोई क्रीक, हार्बर या एस्चुअरी हो जहां उन्होंने फोर्टिफिकेशंस एस्टैब्लिश न की हों। मराठा टेरिटोरियल वाटर्स में किसी को भी वॉयज करने के लिए दस्तक पे करना जरूरी था, जो इन एरियाज में अंग्रे की सुप्रीमेसी शो करता है।
दस्तक्स को पहली बार अरेबियन सी में पोर्चुगीज ने इंट्रोड्यूस किया था। स्ट्रॉन्ग नेवी बिल्ड करने के बाद kanhoji angre ने भी इसे अपनी टेरिटरी में लागू कर दिया था। यह पहली बार था कि कोई इंडियन पावर फॉरेन कंपनीज को डायरेक्ट कंपटीशन दे रही थी। आखिर में 1713 में kanhoji ईस्ट इंडिया कंपनी के उस समय के प्रेसिडेंट एस लैबी के साथ एक ट्रीटी साइन कर लेते हैं, जिसमें दोनों के बीच ट्रूस की बात होती है और kanhoji अग्री करते हैं कि कोई भी वेसल जिसके पास कंपनी के पेपर्स होंगे उनसे टैक्स या दस्तक नहीं वसूला जाएगा। लेकिन 1715 में एस्लेबी वापस इंग्लैंड लौट जाते हैं और उनकी जगह लेते हैं चार्ल्स बून, जो मराठास पर अपनी डोमिनेंस दिखाने लगते हैं। ये डिमांड करते हैं कि ऐसी सभी वेसल्स को जो कंपनी गुड्स को कैरी करती हैं उन्हें बिना किसी इंटरफेरेंस के पोर्ट्स तक आना अलाउ किया जाए, फिर चाहे उनके पास कंपनी के प्रॉपर पेपर्स हों या ना हो। इस तरह ट्रीटी को डिसरिस्पेक्ट किए जाने से kanhoji का गुस्सा भड़क जाता है और वो फिर से ईस्ट इंडिया कंपनी की शिप्स के अगेंस्ट अपनी गोरिल्ला लूट्स शुरू कर देते हैं। 1715 से लेकर 1729 में अपनी मृत्यु तक kanhoji अपने पोर्ट्स को डिफेंड करते रहते हैं, एनिमी वेसल्स पर अटैक करते हैं और उनकी तरफ से किए गए हर एक अटैक को पूरी तरह यूजलेस बना देते हैं। ब्रिटिश अपने किसी भी अटैक में कामयाब नहीं होते। 1727 तक कोस्टल वाटर्स में kanhoji angre की नेवल सुप्रीमेसी अपनी पीक पर होती है। उन्होंने बहुत से इंग्लिश, डच और फ्रेंच शिप्स को कैप्चर किया था। ऐसा कहा जाता है कि kanhoji की पायरेसी की वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी को सालाना पचास हजार पाउंड्स का खर्चा आता था अपनी ट्रेड को उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए। लेगेसी। दोस्तों, फोर्थ ऑफ जुलाई 1729 को kanhoji angre की मृत्यु हो जाती है। उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ एक भी बैटल नहीं हारी और ना ही कभी कंपनी सी में उनके किसी वेसल को सीज कर पाती है। kanhoji सीज पर न सिर्फ इंग्लिश कंपनी के खिलाफ बल्कि डच और पोर्चुगीज के अगेंस्ट भी मराठा सॉवरेंटी को एक्सटेंड करते हैं। इस तरह kanhoji angre सूरत से लेकर साउथ कोंकण तक अरेबियन सी के मास्टर के रूप में उभरते हैं। अपनी पावर के चरमोत्कर्ष पर kanhoji के पास हंड्रेड्स ऑफ वॉरशिप्स थीं और ब्रिटिश नेवी maratha navy से कॉम्बैट करने में असफल ही रही। ऐसा कहा जाता है कि अगर वो इंग्लैंड में होते तो उन्हें भी नाइट किया जाता और नेशनल हीरो की तरह सेलिब्रेट किया जाता, लेकिन इंडिया में वो एक इंडिपेंडेंट रूलर की तरह ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, जिन्होंने किसी फॉरेन रूलर को अपने छोटे से प्रेशस डोमिनियन का कोई छोटा सा पार्ट तक नहीं लेने दिया। इसीलिए दुनिया की नेवल हिस्ट्री में आंग्रे जी का नाम परमानेंटली एनग्रेव हो गया। अपने जीवन के आखिरी 21 साल उन्होंने खांडेरी आइलैंड पर एक फोर्ट्रेस से ऑपरेट किया और आज इस आइलैंड को उनके ऑनर में kanhoji angre आइलैंड नाम दिया गया है। इतना ही नहीं, इंडियन नेवी की वेस्टर्न कमांड को भी आईएनएस आंग्रे ही कहा जाता है।
ये इस महान नेवल कमांडर को रिस्पेक्ट देने और उनकी लेगेसी को याद रखने का एक जरिया है। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।